Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB। आज मैं आप लोग लिए लेके आई हूँ आम पन्ना के Concentrate की रेसिपी। इससे आप मिनटों में आम पन्ना बना सकते हैं और गर्मी में जब आप कहीं बाहर से आते हैं और आपका एनर्जी लॉस हो जाता है तो आप इसे तुरंत बना के पी सकते हैं। तो आइए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। आम पन्ना concentrate बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है ये 500 ग्राम कैरी। तो यहाँ पे ये ऊपर का पार्ट हम पहले कट करके निकाल देंगे और अभी हम लोग इसके छिलके भी उतार देंगे। तो यहाँ पे जो छिलके निकालने के बाद थोड़े-थोड़े से जो ग्रीन पार्ट रह रहे हैं उसे हम रहने देंगे, उससे जो हमारा Concentrate बनेगा उसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। अभी हम इसे छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे। आप चाहें तो छिलके के साथ भी इसे बॉयल करके और इसके पल्प को निकाल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से इसे बॉयल करूँगी। और अभी सारी कैरी कट चुकी है, तो इस टाइम पे मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर और उसमें मैं इसे ऐड कर रही हूँ। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है हाफ कप पानी और इसे बंद करके हम 2 से 3 विसल आने देंगे। विसल आने देने के बाद आप इसके प्रेशर में इसे थोड़ी देर छोड़ दें। और प्रेशर अभी ख़त्म हो चुका था तो मैंने इसे खोला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से पक चुकी है। चम्मच से ही ये, अ, मैश करने पे मैश हो जा रही है, लेकिन अभी हम इसे एक मिक्सर पॉट में डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो आप इसे ठंडा होने दें, उसके बाद ही पीसें। और हमने जो कैरी को बॉईल करने के लिए पानी ऐड किया था वो भी हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीसने के बाद ये एकदम स्मूथ पेस्ट बन चुकी है। तो इस टाइम पे आप चाहें तो इसे ऐसे ही पका सकते हैं, लेकिन मैं इसे एक बार छन्नी से छान रही हूँ ताकि कोई भी अगर आम के रेसे वगैरह हों या गुठलियाँ वो निकल जाएं। तो भी आप चम्मच से इसे हल्के हल्के हाथों से चलाएं, ये बहुत ईजिली छन जाती है। आप देखें यहाँ फ्रेंड्स, और ये हमारी कैरी अच्छे से छन चुकी है। तो अभी मैंने लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने अभी ऐड किया है 250 ग्राम चीनी। तो कैरी मैंने ली थी 500 ग्राम, तो चीनी हम उसका आधा ही ऐड करेंगे। और ये एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है फ्रेंड्स, आप चीनी एकदम इतना ही डालें, एकदम परफेक्ट मीठा बनता है। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है हाफ कप पानी और अभी हम इसे अच्छे से मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पे चीनी क्रिस्टलाइज ना हो इसके लिए मैंने थोड़ा सा नींबू का टुकड़ा इसमें ऐड किया है। और अभी आप गैस की फ्लेम को मीडियम रखें और इसे अच्छे से मेल्ट होने दें। और यहाँ पे ये मेल्ट हो चुकी है। यहाँ पे इसकी हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है फ्रेंड, बस मेल्ट करना है। और अभी जो हमने कैरी को पीस के रखा है वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे।
ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स करें। आप चाहें तो हैंड विस्क का भी यूज कर सकते हैं इसे मिक्स करने के लिए। और यहाँ पे ये मिक्स हो चुकी है, लेकिन मुझे ये बहुत गाढ़ी दिख रही है, अभी हमें इसे थोड़ा पकाना भी है। तो मैंने वन फोर्थ कप पानी फिर से ऐड किया है और अभी मैं इसे फिर से मिक्स कर दूँगी। और इसी के साथ में हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया एक छोटी चम्मच काला नमक, एक छोटी चम्मच सादा नमक और एक छोटी चम्मच ही भर के मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड किया है। और इसे मिक्स करके अभी हम पकाएंगे। आप इसे चार से पाँच मिनट ऐसे ही कंटिन्यू चलाते हुए पकाते रहें। जैसे जैसे आप पकाएंगे आप देखेंगे कि ये थिक होते जाएगी, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार से पाँच मिनट मैंने पकाया है, इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो गई है। और मैं इसे अभी आपको चेक करके बता रही हूँ कि ये थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है। ये देखें, कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस इसे मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पे ये रेडी है। और इसे मैंने ठंडा कर लिया है और ठंडा करने के बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कांच का बॉटल, जिसे मैंने गर्म पानी से धो के अच्छे से सुखा लिया है। और अभी मैं aam panna concentrate को इसमें भर के रख दूंगी। तो आप चाहें तो फ्रिज में इसे तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। तो ये हमारा aam panna concentrate रेडी है। तो आइए अब हम बनाते हैं आम पन्ना। उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे एक ग्लास लिया है। ग्लास के किनारे पे मैं थोड़ा सा नींबू का रस ऐसे लगा रही हूँ। और अभी हम ग्लास को पलट के इस नमक में ऐसे डिप करेंगे ताकि इसके किनारे पे बहुत अच्छा सा एक कोटिंग लग जाएगा। जब हम आम पन्ने को सर्व करेंगे तो ये बहुत सुंदर दिखेगा। और यहाँ पे मैंने लिए थोड़े से पुदीने के पत्ते और अभी हम इसे कूट के इसके अंदर ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसे पेस्ट बना के भी रख सकते हैं, लेकिन ये एकदम फ्रेश पुदीने का पत्ता है तो ऐसे भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे ये कूट चुकी है, तो थोड़े थोड़े से पुदीने के पत्ते मैंने इसके अंदर ग्लास के अंदर ऐड कर दिया है। साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन से चार आइस क्यूब। तीन चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ aam panna concentrate. आप चाहें तो कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी ठंडा पानी और बस आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप चाहें तो यहाँ पे जलजीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे बस ये मिक्स कर लिया मैंने और ये हमारा आम पन्ना पूरी तरह से रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि aam panna concentrate बनाने के बाद एक मिनट भी नहीं लगता इस आम पन्ने को बनाने में। और मैंने यहाँ पे नींबू से इसे गार्निश किया है।
तो इस गर्मी के सीज़न में आप इस aam panna concentrate को बना लें और पूरे गर्मी इसे इंजॉय करें। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.